देखते हैं। If F, V and E represent the number of faces, number of vertices and number of edges respectively of a pyramid with square base, then what is the value of 3v plus 2f minus E? तो यहाँ पर जो स्क्वायर बेस पिरामिड है जो कि आप फिगर में देख रहे होंगे, ठीक है, इसमें F जो है फेसेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, V जो है वर्टिसेस को और E जो है एजेस को, ठीक है। तो इसमें फेसेस कितने होते हैं, 5 होते हैं, एजेस 8 और वर्टिसेस 5, ठीक है। तो हमें निकालनी है value three V plus two F minus E. तो थ्री इंटू we vertices कितनी है, 5 है, टू एफ फेसेस हमारे पास 5 है और एजेस हमारे पास 8 है। तो ये 15 10 माइनस 8, तो 15 10 हो गए 25, 25 में से 8 माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा 17, तो 17 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब इसमें बोला है the number of edges of a polyhedron which has 7 faces and 10 vertices, ठीक है। तो हमें यहाँ पर एजेस बतानी है कितनी होंगी पॉलीहाइड्रन में, तो इसके लिए हम जो है यूलर फार्मूला यूज़ करेंगे, जो होता है हमारे पास faces plus vertices is equals to edges plus 2, ठीक है। तो यहाँ पर जो फेसेस है वो 7 दे रखा है, वर्टिसेस है वो हमारे पास 10 है, ठीक है। हमें ई जो है वो निकालना है, तो यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे फॉर्मूले में, 7 प्लस वर्टिसेस हमारे पास 10 है, ई माइनस टू, तो ये हो जाएगा हमारा 17 बराबर ई माइ ई प्लस टू, ठीक है, ई प्लस टू है ये। अब यहाँ जाके माइनस हो जाएगा तो ई जो आएगा 17 माइनस 2 करा तो ये हमारा आ जाएगा 15, तो 15 इसके अंदर एजेस होंगे। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखा है, अब यहाँ पर बोला गया है गौरव के खाते में 7 की पावर टू इंटू टेन की पावर फोर इतने रुपए हैं और उसके भाई के खाते में इतने हैं। यदि दोनों के खातों की कुल राशि को मानक रूप m इंटू टेन की पावर एन में लिखा जाता है तो m plus N का वैल्यू क्या होगी। सेम क्वेश्चन है जैसा अभी हमने पिछला किया है, लेकिन यहाँ बोला है गौरव के अकाउंट में सेवन की पावर टू इंटू टेन की पावर फोर इतना अमाउंट है और उसके भाई के अकाउंट में टू की पावर सेवन इंटू टेन की पावर थ्री इतना अमाउंट है। तो पहले इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो इनको अगर मैं सॉल्व करने बैठूँ तो कितना आएगा, ये हो जाएगा फोर्टी नाइन इंटू टेन की पावर फोर प्लस दो की पावर सात जो हमारा होता है एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, इंटू टेन की पावर थ्री। अब इसके टेन की पावर फोर का मतलब है यहाँ फोर नाइन चार ज़ीरो आ जाएंगे, और यहाँ वन टू एट के बाद तीन ज़ीरो आ जाएंगे। तो इन दोनों को ऐड करेंगे। अब हम इन दोनों को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। तो four nine zero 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 zero, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा one two eight triple zero. तो ऐड करेंगे zero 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 eight one six, ये आ गया six one eight triple zero, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म में करेंगे तो क्या होगा, पॉइंट हमारे पास यहाँ सिक्स के बाद आएगा, ठीक है। तो six point one eight into ten की पावर कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच डिजिट है तो पावर फाइव हो गया, ठीक है। इसको अब हम स्टैंडर्ड इक्वेशन जो है, स्टैंडर्ड फॉर्म जो है m into ten की पावर एन से कंपेयर करेंगे। तो m की वैल्यू हो गई हमारे पास six point one eight, N की वैल्यू हो गई फाइव, इन दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा eleven point one eight, option number second. हमारे पास है which smallest number should be subtracted from nine thousand two hundred twenty two to make it a perfect square. हम इस नंबर में किस नंबर को जोड़ें कि एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। और एक क्वेश्चन हमारा इस तरीके से पूछा जाता है कि किस नंबर को घटाएं कि इसको हम परफेक्ट स्क्वायर बना दें। तो अगर हमें इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं तो इसको हम किस तरीके से सॉल्व करें, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो आइए देखते हैं। तो क्वेश्चन हमारे पास था nine thousand two hundred twenty two. तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, लॉन्ग डिवीजन यूज़ करेंगे। उसके लिए आपको करना क्या, इस तरीके से बना लेना है और नाइन टू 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 लिख देना है, ठीक है। अब क्या करेंगे, लास्ट से हम दो दो का पेयर बना लेंगे, ठीक है। तो पहला पेयर जो हमारे पास है ये नाइन्टी टू है, ठीक है। अब नाइन्टी टू से पहले किसका स्क्वायर आ रहा है, देखिए अगर मैं देखूं आठ का जो स्क्वायर है वो हमारा होता है सिक्सटी फोर, नौ का जो स्क्वायर है वो होता है एट्टी वन, दस का जो स्क्वायर होता है वो होता है सौ, सौ तो ज़्यादा हो जाएगा, तो हमें नौ का स्क्वायर लेना है। तो उसके लिए हम लिखेंगे नाइन यहाँ पर, नाइन ऊपर, और इसके नीचे लिख देंगे एट्टी वन। अब इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, इसको घटाएंगे तो ग्यारह आ गया। अगला वाला पेयर पूरा इसके साथ लिख देंगे तो टू और टू, ये हो गया ग्यारह सौ बाईस। अब हमें करना क्या है, जो भी नंबर हमने ऊपर लिखा है, ठीक है, उसको इसमें जोड़कर हम नीचे लिख देंगे अठारह, लेकिन ये जो यूनिट प्लेस है वो हम छोड़ देंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो जगह हमने छोड़ी है वन एट, यहाँ पर हम जो नंबर लिखेंगे उसी से हमें गुना करके देखना है, ठीक है। तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पर पाँच लिखता हूँ तो इसको मैं पाँच से ही गुना करूँगा, ये पच्चीस, चालीस, दो बयालीस और ये नौ, नौ सौ पच्चीस हो गया, ये तो छोटा आ रहा है। अब हम छः से लिख के देखते हैं, वन एट सिक्स, छः से करेंगे, छः छः छत्तीस, छः अट्ठे अड़तालीस और तीन इक्यावन, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह सौ सोलह आ रहा है, ठीक है। अगर हम सात से करेंगे तो ये ग्यारह सौ बाईस से बड़ा आएगा, तो हमें बड़ा नहीं लेना है। अगर हमें बोला है क्वेश्चन में सब्ट्रैक्टेड, कौन सा नंबर हम सब्ट्रैक्ट करें, तो हमें करना क्या है, जो भी लास्ट में ये बचेगा नंबर उससे हमें छोटा ही लेना है। तो ग्यारह सौ सोलह छोटा ही है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे छः और ऊपर भी छः, तो ग्यारह सौ सोलह, इसको हम घटा देते हैं।
बारह में से छः गए छः, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो ये हमारे पास जो आया आंसर सिक्स आया। तो अगर हम सिक्स को इसमें से घटा दें ग्यारह सौ बाईस में से, तो एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। ठीक है, किसका बनेगा ये स्क्वायर, स्क्वायर रूट किसका बनेगा ये, ये बनेगा नाइन्टी सिक्स का। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं अगर हमें बोला जाए क्वेश्चन में कि कौन से नंबर को हम ऐड करें कि एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। सेम क्वेश्चन है, वहाँ था सब्ट्रैक्ट करना था, यहाँ पर बोला है ऐड करना है। तो इस केस में भी हम सेम मेथड यूज़ करेंगे इस तरीके से, वन फाइव वन ज़ीरो, लास्ट से दो दो का पेयर। अब देखिए पंद्रह से पहले किसका स्क्वायर है, देखिए तीन का स्क्वायर जो है होता है नौ, चार का स्क्वायर होता है सोलह, सोलह तो ज़्यादा हो जाएगा तो हमें नौ, तीन का स्क्वायर लेना है, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, माइनस कर देंगे, पंद्रह में से नौ गए छः, अगला पेयर पूरा लिख दिया और जो तीन हमने ऊपर लिखा है इसमें जोड़कर हम नीचे लिख देंगे सिक्स, यूनिट प्लेस छोड़कर। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसके साथ जो भी नंबर लिखेंगे उसी से हम मल्टीप्लाई करके देखेंगे। ठीक है, तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पर आठ लिखता हूँ तो ये हो गया हमारा चौंसठ, अड़तालीस और छः, चौवन हो गए, ये तो कम आ रहा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ऐड करना है तो हमें वो नंबर लेना है जो इससे ज़्यादा आए, छः सौ दस से ज़्यादा आना चाहिए। ठीक है, इससे कम नहीं लेना। तो सिक्स नाइन से करके देखेंगे तो नौ निम इक्यासी, छः निम चौवन और आठ, चौवन और आठ हो गया हमारा बासठ, दो छः सौ इक्कीस आ गया। और यहाँ था छः सौ दस, तो हमें ज़्यादा नंबर लेना पड़ेगा, तो छः सौ इक्कीस हमारे छः सौ इक्कीस हो गया, इसमें से हम छः सौ दस घटा देंगे तो हमारा आ गया वन वन, तो इसका आ गया हमारा आंसर ग्यारह। तो ये आपको एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हमें दे रखा है and the distance between the two parallel side. Trapezium यहाँ ड्रॉ कर लेते पहले, तो ये हमारा ट्रेपेजियम है ए बी सी और डी। ठीक है, इसका एरिया जो दे रखा है हमें वो दे रखा है बाईस सौ पचहत्तर, और जो पैरेलल साइड जो है and the distance between the parallel side, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस दे रखा है वो पैंतीस दे रखा है। If the parallel sides of a trapezium are in the ratio five is to eight, जो पैरेलल साइड है ये हमने ए ले लिया और ये हमारा बी है। ठीक है, ए और बी पैरेलल साइड है, दोनों का जो रेशो है ए इज टू बी जो दे रखा है वो दे रखा है फाइव इज टू एट का। हमें बताना है लॉन्गर साइड जो है पैरेलल में वो कौन सी होगी। ठीक है, तो हमने ए ले लिया फाइव एक्स और बी ले लिया एट एक्स। इसका एरिया जो होता है वो होता है half sum of parallel side A plus B into height, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा। ठीक है, तो वन बाय टू, ये ए हमारा है फाइव है और बी हमारा एट है, तो दोनों का सम करेंगे तो तेरह एक्स हो गया और एच हमारा पैंतीस है और एरिया है बाईस पिचहत्तर। ठीक है, तो एक्स की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, बाईस पिचहत्तर गुना दो ऊपर और तेरह और पैंतीस नीचे। इसको कैंसिल करा सात या इक्कीस और सात पंज पाँच से करा तो पाँच सत्ते पैंतीस हो गया। इसको काटेंगे तो पाँच चौक बीस, फिर दो बचा पाँच पच्चीस और ये पच्चीस, सात से काटा सात छः बयालीस, सात पंजे पैंतीस, ठीक है। तेरह से कैंसिल कर तेरह पंजे पैंसठ हो गया और ये हो गया पाँच दूनी दस, दस सेंटीमीटर जो है हमारा एक्स आया है। तो ए जो है वो हो गया five into ten fifty centimetre, B हो गया eight into ten eighty centimetre. पूछा क्या था, समांतर भुजाओं में सबसे बड़ी भुजा कौन सी है, तो आ गया हमारा अस्सी सेंटीमीटर। नेक्स्ट है the length of a diagonal of a rhombus are twenty four centimetre and seventy centimetre, ठीक है, दोनों डायगोनल की लेंथ हमें दे रखी है। What is the length of side of a rhombus, तो यहाँ पर एक रोम्बस ड्रॉ कर लेते हैं पहले। रोम्बस की सारी साइड इक्वल होती है और हमें ये भी पता होना चाहिए इसके जो डायगोनल है बाइसेक्ट करते हैं नाइन्टी डिग्री पर, ठीक है। तो ए बी सी डी और ये ई हो गया। अब ई पे कट कर रहे हैं तो मतलब जो ए सी अगर हम ले लें, ए सी हमारा अगर सत-, सत्तर सेंटीमीटर है, ठीक है, तो जो ए ई है वो हाफ हाफ में हो जाएंगे, ये हो जाएगा पैंतीस, ये भी पैंतीस हो जाएगा, और डी बी जो है हमारा चौबीस है तो ये भी हाफ हो जाएगा, ये भी बारह और ये भी बारह, ठीक है। अभी नाइन्टी डिग्री पे कट करते हैं तो यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। तो हमारे पास डी सी स्क्वायर जो आएगा हमारा E C square plus E D square के इक्वल आएगा, जो कि है ई सी है हमारा पैंतीस, तो पैंतीस का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर, पैंतीस का है one twenty, one two two five, one forty four, one two two five, one forty four, nine six three one, ठीक है। तो डी सी का स्क्वायर जो आया वन थ्री सिक्स नाइन आया, डी सी जो आया under root one three six nine, जो कि होता है हमारा थर्टी सेवन का, ठीक है, थर्टी सेवन का स्क्वायर रूट होता है, तो सैंतीस सेंटीमीटर इसके साइड हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, a wire is in the shape of a circle of area one fifty four centimetre square, if it's, if it is bend in the form of square then what is the area of square, ठीक है। ये बोला है कि एक सर्कुलर शेप में एक वायर थी, ठीक है, जिसका एरिया हमें दे रखा है वन फिफ्टी फोर, इसका एरिया जो है वन फिफ्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर है, हमें इसका रेडियस नहीं पता, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वायर की लेंथ निकालेंगे, उसके लिए हमें क्या करना है, इसका सरकमफ्रेंस निकालना पड़ेगा, और उसी को, इसी को बैंड करके इन्होंने एक स्क्वायर बनाया है, ठीक है। तो इस स्क्वायर का एरिया पूछा है क्या होगा, तो इस स्क्वायर का पेरीमीटर और इस सर्कल का पेरीमीटर दोनों का सेम होगा, ठीक है, पेरीमीटर क्या होगा, सेम होगा क्योंकि सेम वायर से बने हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले इसका रेडियस निकालना पड़ेगा। तो एरिया होता है पाई आर स्क्वायर 154, तो twenty two by seven into R square one fifty four, तो आर स्क्वायर जो आया one fifty four into seven by twenty two, दो ये चौदह कैंसिल करा सात, तो फोर्टी नाइन, तो आर जो आया हमारा आया सेवन सेंटीमीटर। ठीक है, आर सेवन सेंटीमीटर आ गया। अब इसका सरकमफ्रेंस अगर हम निकालें तो टू पाई आर होता है, two into twenty two by seven into radius हमारा है सात, कैंसिल करा तो चवालीस सेंटीमीटर। अब इसका पेरीमीटर और स्क्वायर का पेरीमीटर बराबर होगा, तो फोर इंटू साइड जो है वो होता है स्क्वायर का चवालीस, तो साइड जो आएगी इसकी वो आएगी ग्यारह सेंटीमीटर, इसकी आएगी ग्यारह सेंटीमीटर। अब पूछा गया इसका एरिया, तो इसका एरिया होता है साइड इंटू साइड, तो ग्यारह को ग्यारह से करेंगे तो वन ट्वेंटी वन सेंटीमीटर स्क्वायर इसका।
अब यहाँ पर सात डिजिट का नंबर दे रखा है और बोला ये 72 से डिवाइड डिविजिबल है, ठीक है। तो हमें टू एक्स प्लस वाई की वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो ये one three four x five eight और वाई, ये जो डिवाइड हो रहा है 72 से हो रहा है। 72 का मतलब हुआ, इसके अगर मैं निकालूं तो आठ और गुना नौ, आठ नेम बहत्तर होता है, ठीक है। मतलब आठ से भी डिवाइड होना चाहिए, नौ से भी होना चाहिए। तो आठ का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, लास्ट के तीन डिजिट हमारे आठ से डिवाइड होने चाहिए। तो लास्ट के तीन डिजिट को आठ से डिवाइड करेंगे, आठ छः आठ छः करता है आठ सत्ते छप्पन हो गया, माइनस किया दो और वाई। अब वाई की वैल्यू मैं क्या रखूं कि वो आठ से डिवाइड हो जाए, तो देखिए आठ के टेबल में हमारा है वो आता है ट्वेंटी फोर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर y की वैल्यू होगी फोर, y की वैल्यू हमें पता लग गई है। अब यहाँ पर है one three four x five eight और ये फोर हो गया। नौ का डिविजिबिलिटी रूल लगाएंगे तो सारे डिजिट का सम करेंगे तो वो नौ से डिवाइड होना चाहिए, one three four x five eight और ये फोर, इनको ऐड करेंगे तो कितना आया ये आठ, आठ और पाँच हो गया हमारे पास तेरह, तेरह और आठ हो गया इक्कीस और ये पच्चीस, तो पच्चीस जमा एक्स। अब नौ का डिविजिबिलिटी रूल ये होता है कि जो भी सम आए वो नौ के टेबल में आना चाहिए, मतलब कि नौ अठारह सत्ताईस छत्तीस, तो नियरेस्ट जो नंबर है पच्चीस प्लस एक्स है तो सत्ताईस होगा। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, दो आएगी, क्योंकि दो रखेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा। तो एक्स पता लग गया, वाई पता लग गया, हमें निकालना है टू एक्स प्लस वाई, तो टू एक्स प्लस वाई निकालना है तो टू इंटू एक्स और वाई फोर है, तो करेंगे इसको आठ, इसका करेक्ट आंसर हो।
यहाँ पर बोला if twenty seven thousand four hundred forty equal to x की पावर फोर इंटू वाई की पावर वन इंटू जेड की पावर थ्री और एक्स वाई जेड क्या है यहाँ पर प्राइम नंबर है, then what is the value of this. तो इसके हम प्राइम फैक्टर निकाल लेते हैं पहले।
तो आपको सबसे पहले प्राइम फैक्टर निकालना आना चाहिए, two seven four four zero, तो दो से सबसे पहले करेंगे तो one three seven to zero हो गया, फिर टू से करेंगे तो सिक्स एट सिक्स ज़ीरो, फिर टू से करा three four three zero, two से करा वन सेवन वन फाइव, ठीक है, ये हो गया। अब ये फाइव से करेंगे हम, तो फाइव से करा तो ये तीन, फिर दो गया चार और फिर तीन। अब ये जो हमारा हो रहा है सेवन से हो रहा है, तो सेवन से करा हम सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और फिर ये नाइन, फिर सेवन से करा सेवन और सेवन से करा वन। तो ये जो है two seven four four zero जो आएगा, दो कितनी बार है, एक दो तीन चार बार, तो दो की पावर चार कर दिया। वाई हमारा जो है सेवन जो फाइव जो है हमारा एक, एक बार है और सेवन जो हमारे पास तीन बार है। तो ये जो इक्वल आ रहा है वो आ रहा है x की पावर फोर इंटू वाई की पावर वन इंटू जेड की पावर थ्री के। तो x तो आ गया हमारे पास टू, y आ गया हमारे पास फाइव और z आ गया हमारे पास सेवन, ठीक है। एक्स वाई जेड पता लग गया। हमें वैल्यू निकालनी है two x plus y minus z की, तो टू इंटू एक्स हमारा टू हो गया प्लस वाई फाइव हो गया माइनस सेवन, चार और पाँच नौ माइनस सात बराबर दो, तो दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, यहाँ पर है x की पावर जो है ए स्क्वायर है और अपॉन में x की पावर बी स्क्वायर है, इक्वल टू आ रहा है x की पावर ट्वेल्व, ठीक है। तो ए, ए माइनस बी की वैल्यू बतानी है क्या होगी, ए माइनस बी हमें थ्री दे रखा है, तो ए प्लस बी की वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो देखिए x ए स्क्वायर अपॉन में एक्स बी स्क्वायर है इक्वल टू एक्स की पावर ट्वेल्व के, तो यहाँ पर डिवाइड हो रहा है तो पावर माइनस हो जाएगी, तो x की पावर हो जाएगी A square minus B square के, तो x की वैल्यू ट्वेल्व की इक्वल है तो पावर सेम होगी इसमें, ठीक है, बेस सेम है तो A square minus B square बराबर होगा बारह के। इसको लिख सकते हैं हम ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है। तो यहाँ पर ए माइनस बी की वैल्यू हमें दे रखी है जो कि है थ्री इक्वल टू ट्वेल्व, तो ए प्लस बी जो दे रखा है हमारे पास ट्वेल्व अपॉन में थ्री, कैंसिल करा तो फोर, तो फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला है question, the external and internal radius of a cylindrical pipe are 16 centimetre and 15 centimetre. तो जो पाइप है हमारा इस तरीके से, ठीक है, अंदर से खोखला है, तो अंदर एक सिले-, खोखला वाला जो है वो एक सिलेंडर बन रहा है और बाहर का बन रहा है। तो जो अंदर वाला है उसका रेडियस दे रखा है 15 सेंटीमीटर और बाहर वाले का पूरे का दे रखा है ये 16 सेंटीमीटर, ठीक है। The length of the pipe is 63 centimetre, जो इसकी लेंथ है इस पूरे की लेंथ है जो 63 सेंटीमीटर है। What is the volume of the material used for making it, तो बताना कितना मटेरियल यूज, बीच में तो खोखला है तो हम क्या करेंगे, पाई बड़े वाले का हमने रेडियस ले लिया, मतलब बड़ा वाला रेडियस और आर हो गया 16 सेंटीमीटर, और छोटे वाले अंदर वाले का हो गया आर कितना 15 सेंटीमीटर, ठीक है। हाइट दोनों में सेम रहेगी, तो pi R square H minus कर देंगे पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो देखिए पाई एच कॉमन आ जाएगा, R square minus R square हो जाएगा, तो बाईस बटे सात एच हमारा सिक्सटी थ्री, आर का स्क्वायर सिक्सटीन का स्क्वायर माइनस फिफ्टीन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा कैंसिल करा नौ, तो बाईस गुना नौ यहाँ हो जाएगा हमारा कितना टू फिफ्टी सिक्स माइनस दो सौ पच्चीस, तो ये हो जाएगा हमारा कितना नौ दूनी अट्ठारह एक उन्नीस, one ninety eight into minus करेंगे छः में से पाँच गया एक, पाँच में से दो गए तीन, ये हो गया। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन नाइन्टी एट को थर्टी वन से, एट नाइन वन, तीन अट्ठे चौबीस, तीन तीन सत्ताईस, अट्ठाईस उनतीस, तीन और दो पाँच, तो एट थ्री वन सिक्स, छः हज़ार एक सौ अड़तीस इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, height and base radius of one cylinder are respectively thirty centimetre and six centimetre. तो एक सिलेंडर जो है इसकी हाइट जो दे रखी है तीस सेंटीमीटर दे रखी है, और इसकी जो रेडियस है वो दे रखा है छः सेंटीमीटर। और दूसरा सिलेंडर है, ठीक है, उसकी भी हाइट पंद्रह सेंटीमीटर और रेडियस जो है बारह सेंटीमीटर है। दूसरा दे रखा है सिलेंडर, इसकी हाइट जो है पंद्रह सेंटीमीटर है और रेडियस जो है बारह सेंटीमीटर है, ठीक है, ये दे रखा है। अब बोला क्या है, ratio of the volume of first cylinder to the second cylinder, दोनों का वॉल्यूम बता, वॉल्यूम का रेशो बताना है। तो इसका जो रेडियस है आर वन ले लिया सिक्स सेंटीमीटर और इसकी हाइट ले ली एच वन थर्टी सेंटीमीटर। दूसरे वाले सिलेंडर का are to ले लिया बारह सेंटीमीटर और एच टू ले लिया पंद्रह सेंटीमीटर। तो रेशो निकालना है वॉल्यूम का, तो volume of first cylinder pi R one का स्क्वायर एच वन अपॉन में पाई are to का square H two, pi pi cancel, R one कितना है छः, तो छः का स्क्वायर गुना तीस, नीचे are to बारह का स्क्वायर गुना पंद्रह, कैंसिल कर देंगे तो ये दो आ गया ऊपर, ठीक है, ऊपर है six into six into two, नीचे बारह गुना बारह, छः से काटा दो, दो से कट गया, छः कम छः, छः दूनी बारह, तो वन अपॉन में two, one is to two इसका रेशो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा।
क्वेश्चन है, हमें बताना है इसका एक फैक्टर कौन सा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम आइडेंटिटी यूज़ करेंगे वो करेंगे x square minus y square की, जो कि होती है एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई। तो एक्स की जगह तो हमारे पास ये पूरा हो गया a plus B plus C, और वाई की जगह हमारे पास ये हो गया। तो ये जो है हमारे पास पहले दोनों को प्लस कर लेते हैं, तो पहले प्लस करेंगे तो a plus B plus C, ये हमारी पहले वाली की टर्म हो गई, दूसरे में है plus A plus C minus D, ठीक है। ये जो है हमारा x की जगह आ गया और ये हमारा y की जगह आ गया। इसी तरीके से अब x minus Y करना है तो a plus B plus C minus करना है हमें इस पूरे को, तो a plus C minus D ये हो गया। तो यहाँ पर देखिए a हमारे पास दो है तो टू ए हो गया, b हमारे पास जो है हमारे पास एक ही है तो प्लस का b, c हमारे पास दो है और d हमारे पास एक है, ये हो गया। अब यहाँ पर अगर मैं ब्रैकेट ओपन करूँ तो a plus B plus C minus A minus C plus का d, तो a से a cancel हो जाएगा, c से c cancel हो गया, तो हमारे पास इसका फैक्टर बने two A plus B plus two C minus D, और दूसरा फैक्टर है b plus D. तो यहाँ पर ऑप्शन में हमारे पास b plus D एक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। तो एक फैक्टर कौन सा होगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, twenty five x plus y का होल स्क्वायर छत्तीस bracket x minus two y का होल स्क्वायर ये दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखा जाए तो हम आइडेंटिटी जो यूज़ करेंगे वो यही वाली करेंगे, A square minus B square वाली, जो होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी हो, ठीक है। तो उसके लिए देखिए पच्चीस को मैं पाँच का स्क्वायर लिख सकता हूँ, पाँच का स्क्वायर एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, छत्तीस को छः का square x minus two y का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा हमारा फाइव एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा six x minus two y का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है हमारा ए की जगह हो गया और ये हमारा बी की जगह हो गया। तो हमारे पास जो है फॉर्मूला होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ये हो जाएगा five x plus five y, अगर इसका ब्रैकेट ओपन करूँगा तो ये आएगा, और फिर प्लस सिक्स एक्स माइनस बारह वाई, ठीक है। अब माइनस करना है तो five x plus five y minus six x minus twelve y, तो ये हो जाएगा हमारा पाँच और छः ग्यारह एक्स, पाँच में से बारह गए माइनस का सात वाई, और यहाँ पर ब्रैकेट ओपन करेंगे पहले तो five x plus five y same minus six x plus का ट्वेल्व वाई, तो ग्यारह एक्स माइनस सेवन वाई और ये हो जाएगा हमारा माइनस का एक्स और ये हो जाएगा हमारा प्लस का सेवनटीन वाई। तो इसका एक फैक्टर बताना है, तो ऑप्शन में हमारे पास जो है ग्यारह एक्स माइनस सेवन वाई है, तो ग्यारह एक्स माइनस सेवन वाई तो है नहीं, और है minus x plus seventeen y, तो सेवनटीन वाई माइनस एक्स हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसमें बोला गया what is the mean of the range, median and mode. ठीक है, सबसे पहले हमें रेंज निकालना है, मीडियन निकालना है और मोड निकालना है, उसके बाद हमें इसका मीन निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम असेंडिंग ऑर्डर में लिख लेते हैं, बढ़ते क्रम में। तो सबसे छोटा हमारे पास छः है, तो छः यहाँ पर हमारे पास दो हैं, तो हमने लिख दिया सिक्स और सिक्स। उसके बाद है, उससे पहले फाइव भी आ रहा है, ठीक है, तो फाइव भी लिख दिया, फिर सिक्स लिख दिया, फिर हमारे पास आ रहा है सेवन, सेवन हमारे पास एक ही है, ठीक है। उसके बाद एट हमारे पास है, एक दो तीन, तो तीन बार हमने आठ लिख दिया, ठीक है। आठ के बाद हमारे पास जो अगला नंबर है वो नौ है, नौ हमारे पास एक ही है, ठीक है, नौ आ गया। फिर उसके बाद दस, दस के बाद जो है हमारे पास ग्यारह नहीं है, बारह है, बारह हो गया। बारह के बाद तेरह नहीं है, बारह हमारे पास दो है यहाँ पर, तो बारह दो लिख दिए, ठीक है। उसके बाद तेरह नहीं है, चौदह है, फिर पंद्रह है, पंद्रह हो गया। उसके बाद पंद्रह हो गया, पंद्रह के बाद सोलह नहीं है, सत्रह नहीं है, अठारह यहाँ पर एक और दो है, अठारह हमारे पास दो है, ठीक है। तो यहाँ काउंट कर लेते हैं कितने नंबर है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। और क्वेश्चन में हमें गिवन थे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, ठीक है। अब हमें बोला है रेंज, मीडियन और मोड का मीन निकालना है, तो रेंज निकाल लेते हैं पहले। रेंज होता है सबसे बड़ा नंबर और सबसे छोटे नंबर का डिफरेंस, तो सबसे बड़ा अठारह है और सबसे छोटा पाँच है, तो इनका डिफरेंस निकाल तो तेरह आ गया। उसके बाद आता है मीडियन। अब मीडियन वो नंबर होता है जो बिल्कुल बीच में हो। देखिए यहाँ पर टोटल पंद्रह है, तो आसान तरीका है, यहाँ से हम नंबर काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ही हो गए, और पीछे से सात कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो बीच में जो नंबर आता है वो हमारा मीडियन हो जाएगा। तो मीडियन हो गया यहाँ पर नौ। अब हमें बोला है मोड, तो मोड होता है वो नंबर जो सबसे ज़्यादा बार आता है, तो आठ जो है हमारा तीन बार आ रहा है, तो मोड हो गया हमारा आठ। लेकिन हमें बोला क्या है, इन तीनों का मीन बोला है, तो मीन बोला है हमें किसका, रेंज का, मीडियन का और मोड का। तो हम क्या करेंगे, तीनों को ऐड कर देंगे और तीन से डिवाइड कर देंगे। तो तेरह, नौ और आठ बटे में तीन, ठीक है। तेरह और नौ हो गया हमारे पास बाईस, बाईस और आठ तीस, तीस बटे तीन कैंसिल करा तो इसका आंसर आ गया हमारे पास दस। तो दस इसका मीन होगा। हैं। अगला है, इसमें भी हमें इसको सिंप्लीफाई करके y की वैल्यू निकालनी है, उसके बाद नाइन वाई प्लस वन की वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो इसको कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो दे रखा है इसके ब्रैकेट ओपन करेंगे, टू को थ्री वाई और माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो six y minus eight plus six और डिनोमिनेटर में थ्री वाई माइनस से ब्रैकेट ओपन ओपन करेंगे माइनस फोर और ये माइनस का five y is equal to three by five. तो उसको और कर लेते solve, six y plus minus minus का दो हो गया, थ्री वाई माइनस फाइव तो माइनस का two y minus four is equal to three by five हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई, पाँच को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स वाई माइनस टू से और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे minus two y minus four से, तो ये हो जाएगा हमारा तीस वाई माइनस दस minus six y minus twelve. अब वाई वाली टर्म को सेपरेट करेंगे, thirty y plus six y minus बारह, माइनस का दस है वहाँ जाके प्लस का दस हो गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा छत्तीस वाई बराबर में माइनस का दो। तो y की वैल्यू जो आई वही माइनस का दो बटे छत्तीस, कैंसिल करा तो माइनस का एक बटे अठारह। ये y की वैल्यू है, हमें निकालनी है value nine y plus one की। तो नाइन इंटू वाई की value minus one by eighteen plus one, नौ से कैंसिल करा दो हो गया, माइनस एक बटे दो प्लस एक, तो यहाँ पर एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो माइनस वन प्लस टू, तो एक बटे दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।